तो दोस्तों, आज तारीख हो गई है 26 अप्रैल 2024 की, साथ ही में दिन है शुक्रवार का। तो आइए बिना देर किए फटाफट से जानते हैं aaj ki taza khabar और मुख्य समाचार। तो देखिए आज के मुख्य समाचार की पहली बड़ी खबर, PM Modi ने कहा कि सोच रहा हूं जब्त किए गए पैसे जनता को लौटा दूं, देश के हर नागरिक को 15 लाख रुपए मिलने वाली बात का मुद्दा फिर हुआ गर्म। जी हाँ, इस साल 2024 के चुनाव में प्रधानमंत्री मोदी का पूरा फोकस मिशन 400 पार को हासिल करने पर है। इसी कड़ी में अभी हाल ही में PM Modi ने यूपी के आगरा में एक चुनावी रैली को संबोधित किया। इसी बीच PM Modi ने कहा कि भ्रष्टाचार के खिलाफ हमारी लड़ाई जारी है, जिन्होंने लूटा है उन्हें लौटाना होगा। प्रधानमंत्री मोदी ने इसी दौरान कहा कि सोच रहा हूं भ्रष्टाचारियों से जो धन जब्त किए गए हैं उनको जनता में बांट दूं। PM Modi आगे कहते हैं कि हमारा संकल्प है जो भ्रष्टाचारी है उनकी जांच होगी, जिन्होंने गरीबों को लूटा है वो लूट का पैसा दोबारा गरीबों को ही मिलेगा। तो PM Modi के इसी बयान के बाद पंद्रह लाख रुपए मिलने वाली चर्चा फिर शुरू हो गई है। हालांकि लोकसभा चुनाव के बाद देश के नागरिकों को पंद्रह पंद्रह लाख रुपए मिलेंगे या नहीं ये तो पक्का नहीं है। हाँ, लेकिन PM Modi ने जो बात कही है अगर ये बात वो पूरी करते हैं तो इतना कहा जा सकता है कि कई सारे गरीबों में पैसा बांटा जा सकता है। इसी बीच PM Modi को लेकर एक और बड़ी खबर आ रही है कि PM Modi पर छह साल चुनावी बैन लगाने की मांग को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट में आज होगी सुनवाई। जी हां, PM Modi पर छह साल के लिए चुनावी बैन लगाने की मांग को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट में आज शुक्रवार यानी कि छब्बीस अप्रैल को सुनवाई होगी। एडवोकेट आनंद एस जोंधले ने PM Modi पर आचार संहिता के उल्लंघन का आरोप लगाते हुए हाईकोर्ट में उनके खिलाफ ये याचिका लगाई है। जोंधले द्वारा याचिका में कहा गया है कि PM Modi भगवान और मंदिरों के नाम पे वोट मांग रहे हैं। वैसे दोस्तों, आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें कि देश के संविधान के अनुसार कोई भी पार्टी या कोई भी नेता धर्म के नाम पर या भगवान के नाम पर खुल्लम खुल्ला वोट नहीं मांग सकता और अगर ऐसा कोई करता है तो आचार संहिता का उल्लंघन करता है। आचार संहिता का उल्लंघन करने की वजह से कई बार नेताओं पर छह साल के लिए चुनावी बैन लगाया जा सकता है, यानी कि छह साल तक ऐसा नेता किसी भी चुनाव में हिस्सा नहीं ले सकता। तो ऐसे में आज ये देखना बड़ा ही महत्वपूर्ण होगा कि हाईकोर्ट PM Modi से जुड़े मामले पर क्या कहता है। देखिए अगली खबर के WhatsApp ने कोर्ट में कहा, अगर हमें मजबूर किया गया तो हम इंडिया में WhatsApp को बंद कर देंगे। जी हाँ, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म WhatsApp ने साफ तौर से कह दिया है कि अगर उसे एन्क्रिप्शन हटाने के लिए कहा गया तो वो भारत को छोड़ देगा, यानी कि भारत में WhatsApp बंद हो जाएगा। आपको बता दें, WhatsApp ने अभी हाल ही में दिल्ली हाईकोर्ट को बताया कि अगर उसे मैसेज इनक्रिप्शन तोड़ने के लिए मजबूर किया गया तो WhatsApp भारत में प्रभावी रूप से बंद हो जाएगा। मेटा के स्वामित्व वाली कंपनी WhatsApp के वकील की ओर से ये बातें कही गई हैं कि वो यूजर की प्राइवेसी की रक्षा हमेशा करता रहेगा और अगर उसे सरकार द्वारा इस बात के लिए मजबूर किया गया कि WhatsApp पे जो लोग चैट करते हैं, जब कोई यूजर WhatsApp द्वारा किसी को मैसेज भेजता है तो उस भेजे गए मैसेज को भेजने वाला और वो मैसेज जिसको मिला है यानी कि प्राप्तकर्ता, यही दो लोग देख पाते हैं। WhatsApp के दावे के मुताबिक ये मैसेज WhatsApp भी नहीं देख पाता क्योंकि ये message end to end encrypted होता है। तो इसी इंक्रिप्शन के बारे में अभी हाल ही में WhatsApp ने कहा है कि अगर उसे सरकार द्वारा या संस्थाओं द्वारा ऐसा कहा गया कि वो इसको हटा दे और जो WhatsApp पर चैट होती है उसको कोई भी देख सके, चाहे वो कोई सरकारी एजेंसी हो या सरकार हो, तो इसके लिए WhatsApp कभी भी तैयार नहीं होगा, चाहे उसको अपना कारोबार इंडिया में बंद ही क्यों ना करना पड़े। तो WhatsApp को लेकर ये बड़ी खबर आई है। देखिए अगली खबर के आज तेरह राज्यों की अट्ठासी सीटों पर हो रही है वोटिंग। आइए बताएं अधिक जानकारी। जी अठारहवीं लोकसभा चुनाव के लिए सेकंड फेज यानी कि दूसरे हिस्से की तेरह राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की अट्ठासी सीटों पर आज वोटिंग शुरू हो गई है। जानकारी के मुताबिक ये वोटिंग सुबह सात बजे से शुरू हुई है और ये शाम के छह बजे तक चलेगी। बाकी आपको बता दें, लोकसभा चुनाव के सेकंड फ़ेज़ में यानी कि दूसरे हिस्से में जिन तेरह राज्यों में आज वोटिंग हो रही है, उनमें शामिल है राजस्थान के तेरह इलाके यानी कि तेरह सीट और ये तेरह इलाके हैं टोंक सवाई माधोपुर, अजमेर, पाली, जोधपुर, बाड़मेर, जालौर, उदयपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, कोटा और झालावाड़ा और झालावाड़ बारह यानी कि राजस्थान में आज इन तेरह जगहों पर वोटिंग हो रही है। इसके अलावा आज यूपी के आठ जगहों पर यानी कि आठ सीटों के लिए भी वोटिंग हो रही है। इन आठ इलाकों में शामिल है अमरोहा, मेरठ, बागपत, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, अलीगढ़ और मथुरा। इसके अलावा बिहार के भी पाँच जगहों पर वोटिंग हो रही है। इन पाँच जगहों में शामिल है किशनगंज, कटिहार, पूर्णिया, भागलपुर और बांका। इसके अलावा केरल के बीस जगहों पर वोटिंग हो रही है। इनमें शामिल है इनमें शामिल है कासरगोड, कन्नूर, वटकारा, वायनाड, कोझिकोड, मलप्पुरम, पोन्नानी, पलक्कड़, अलाथुर, त्रिशूर, चलाकुडी, एर्नाकुलम, इडुक्की, कोट्टायम, अलप्पुझा, मवेलिकारा, पथानामथिट्टा, कोल्लम, अटिंगल और तिरुवनंतपुरम। इसके अलावा महाराष्ट्र के भी आठ जगहों पर वोटिंग हो रही है। बुल्ढाना, अकोला, अमरावती, वर्धा, यवतमाल, वाशिम, हिंगोली, नांदेड़ और परभणी। इसके अलावा मध्य प्रदेश के छह जगहों पर वोटिंग हो रही है। टीकमगढ़, दमोह, खजुराहो, सतना, रीवा और होशंगाबाद। इसके अलावा असम के पाँच जगहों पर आज वोटिंग हो रही है। इनमें शामिल है दरांग, उदलगुरी, दीफू, करीमगंज, सिलचर और नागांव। इसके अलावा छत्तीसगढ़ के तीन जगहों पर वोटिंग हो रही है, राजनांदगांव, महासमुंद और कांकेर। इसके अलावा पश्चिम बंगाल के भी तीन जगहों पर वोटिंग हो रही है। इनमें शामिल है दार्जिलिंग, रायजंग और बालूरघाट। इसके अलावा आज पूर्वी त्रिपुरा, जम्मू, साथ ही में मणिपुर में भी वोटिंग हो रही है। इसके अलावा कर्नाटक के चौदह जगहों पर भी वोटिंग हो रही है। इनमें बेंगलुरु समेत कोलार वगैरह शामिल है। बाकी दोस्तों, आप इस इमेज के ज़रिए आसानी से देख सकते हैं कि आज लोकसभा चुनाव के दूसरे हिस्से में किन किन राज्यों में वोटिंग हो रही है और कितने सीटों पर हो रही है। देखें अगली खबर के दुनिया भर में भूख से तड़प रहे हैं अट्ठाईस करोड़ दो लाख लोग। यूएन की global report on food crisis में हुआ है ये बड़ा खुलासा। जी हाँ, साल 2023 में उनसठ देशों में करीब 28 करोड़ दो लाख लोग भूख से तड़पने को मजबूर हैं और युद्ध की वजह से गजा में सबसे ज़्यादा लोगों ने भयंकर हालात का सामना किया है। संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन ने global report on food crisis में अभी हाल ही में ये सभी जानकारी दी है कि पूरी दुनिया में उनसठ ऐसे देश हैं जिनमें 28 करोड़ दो लाख ऐसे लोग हैं जिनके पास खाना तक नहीं है। ये लोग भूख की वजह से परेशान हैं। ज़ाहिर बात है, ये खबर उन लोगों के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है जो खाने को बर्बाद करते हैं या जिन लोगों को देश में रहते हुए आसानी से खाना मिल रहा है, तो ऐसे लोगों को खाने की कदर करनी चाहिए। देखें अगली खबर के पटना के होटल में लगी भयंकर आग, माँ बेटी समेत छह लोगों की गई जान, बीस घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया, वहीं पैंतालीस लोगों को बचा लिया गया। जी हाँ, पटना रेलवे स्टेशन से केवल पचास मीटर की दूरी पर पाल होटल में बीते गुरुवार सुबह अचानक आग लग गई। आग ने आसपास के तीन होटलों को भी अपनी चपेट में ले लिया। इस हादसे में माँ बेटी समेत छह लोगों की जान चली गई। वहीं बताया गया कि लपटों के बीच पैंतालीस लोगों को बचा लिया गया और दो घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया। वहीं बताया गया है फायर ब्रिगेड की इक्यावन गाड़ियों का पानी आग बुझाने में लगा। देखें अगली खबर की ज्ञानवापी पर फैसला सुनाने वाले जज को मिली धमकी, इंटरनेशनल नंबर से आई कॉल, अब जज साहब द्वारा शिकायत दर्ज करवा दी गई है। जी हां, बरेली में जज रवि कुमार दिवाकर को फोन पर जान से मारने की धमकी मिली है। उन्हें इंटरनेशनल नंबर से फोन करके धमकी दी गई है। अब इस मामले में जज रवि दिवाकर ने बरेली के एसएसपी को पत्र लिखा है। वहीं बताया गया इससे पहले भी 2022 में इस्लामिक आगाज मूवमेंट के नाम से धमकी भरी चिट्ठी भेजी गई थी। दोस्तों, आपको बता दें, ज्ञानवापी में सर्वे से जुड़े फैसले के दौरान जज दिवाकर ने अपनी सुरक्षा को लेकर पहले ही चिंता जाहिर की थी। अभी हाल ही में उन्होंने अपने फैसले में ज्ञानवापी का सर्वे दोबारा करवाने का आदेश दिया था, जिसमें उन्होंने यहाँ तक कहा था कि सर्वे चाहे ताला खुलवा कर हो या ताला तोड़कर, पर यह सर्वे रुकना नहीं चाहिए। तो अब इसी वजह से जज रवि कुमार दिवाकर को धमकियां मिल रही हैं। देखें अगली खबर के अगले साल ऑप्टिमस रोबोट बेचना शुरू कर सकता है टेस्ला। वेयर हाउसिंग, रिटेल और मैन्युफैक्चरिंग जैसे इंडस्ट्रीज में ये काम कर सकेगा। जी हाँ, टेस्ला का ह्यूमनॉइड रोबोट जिसका नाम है ऑप्टिमस, ये अगले साल के अंत तक बिक्री के लिए उपलब्ध हो सकता है। अभी फिलहाल ये बनाने के फेज में है। कंपनी के सीईओ एलन मस्क ने अभी हाल ही में बीते मंगलवार को ये बात कही कि अगले साल के अंत तक इस रोबोट को बेचना शुरू किया जा सकता है, क्योंकि अगले साल के अंत तक इसको पूरी तरह से बना लिया जाएगा। इसमें जो भी खामियां हैं, जो भी कमियां हैं, उन सभी को पूरा किया जा सकता है। आसान शब्दों में कहें तो 2025 या 26 से आपको कई कंपनियों में और कई जगहों पे रोबोट काम करते हुए दिखाई दे सकते हैं। देखें अगली खबर के Jio सिनेमा का मंथली प्रीमियम प्लान अब केवल उनतीस रुपए में मिलेगा और फैमिली वाला प्लान केवल नवासी रुपए में मिलेगा। जी हाँ, Jio सिनेमा ने अपने एड फ्री सब्सक्रिप्शन प्लान में कटौती करते हुए इसे उनतीस रुपए प्रति महीना कर दिया है। ये फैसिलिटी एक बार में केवल एक ही डिवाइस के लिए है। वहीं फैमिली यानी कि चार डिवाइसेज में एक साथ लॉगिन की सुविधा वाले प्लान के लिए यूजर को हर महीने नवासी रुपए देने होंगे। वैसे आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें, अभी तक चार मेंबर वाले प्लान के लिए हर महीने निन्यानवे रुपए देने पड़ते थे। हालांकि अभी इसे सस्ता कर दिया गया है। तो आप अगर अकेले हैं तो केवल हर महीने उनतीस रुपए देकर Jio सिनेमा पर जो भी चीजें देखने के लिए हैं उनको एड फ्री देख सकते हैं। आपको बार बार प्रचार वगैरह देखना नहीं पड़ेगा। वहीं अगर आप हर महीने नवासी रुपए देते हैं तो आप एक साथ चार डिवाइस में एक ही आईडी को लॉगिन कर सकते हैं और एड फ्री कंटेंट का लुत्फ ले सकते हैं। देखें अगली खबर की हमास पांच साल के सीज फायर को हुआ तैयार, कहा हथियार तभी डालेंगे जब फिलिस्तीन आजाद होगा। वहीं जंग में बेघर हुए फिलिस्तीनियों को फिर से बसाया जाए। जी हाँ, गजा में जंग के छह महीने के बाद हमास के एक सीनियर अधिकारी ने पांच साल के सीज फायर की मांग की है, यानी कि पांच साल के लिए जंग को रोका जाए। न्यूज एजेंसी एपी को दिए इंटरव्यू में खलील अल हय्ये ने कहा है कि अगर फिलिस्तीन एक अलग और आजाद देश बनता है तो हम हथियार डाल देंगे और एक साधारण राजनीतिक पार्टी के तौर पर काम करेंगे। हालांकि आपको बता दें, बीते सात अक्टूबर के हमले के बाद हमास का खात्मा करने की कसम खा चुका इसराइल इस समझौते के लिए तैयार हो जाए, इसकी संभावना न के बराबर है। वहीं बताया गया है, हमास के अधिकारी अल-हई का ये भी कहना है कि अगर फिलिस्तीन को उन्नीस सौ सड़सठ की जंग से पहले के इलाके दे दिए जाते हैं तो वो इसराइल के खिलाफ युद्ध नहीं लड़ेगा, वरना वो लोग हथियार नहीं डालेंगे। और इसराइल का आप लोग जानते हैं, वो हमास के साथ साथ हमासी की वजह से लोगों को मारने के लिए भी बाज नहीं आएगा। देखें अगली खबर के नासा के वायजर वन ने चौबीस अरब किलोमीटर दूर से भेजा सिग्नल। अभी हाल ही में पांच महीने पहले स्पेसक्राफ्ट की चिप में दिक्कत आई थी। आपको जानकर हैरानी होगी कि वायजर वन को छियालीस साल पहले लॉन्च किया गया था और ये अभी भी एक्टिव है। अभी हाल ही में इसने चौबीस अरब किलोमीटर दूर से नासा को सिग्नल भेजा है, तो ये अपने आप में ही इंसानों का बड़ा कारनामा है। देखिए अगली खबर के पाकिस्तान के पीएम बोले, बांग्लादेश भी हमसे आगे निकल गया, ये देखकर खुद पे शर्म आती है। पाकिस्तान के दो रुपए के बराबर बांग्लादेश का एक टका है। जी हाँ, अभी हाल ही में पाकिस्तान के पीएम ने ये बात मानी है कि एक ऐसा देश जो पाकिस्तान के बाद बना, पाकिस्तान से ही निकला। हालांकि ये पहले दोनों हिंदुस्तान से ही निकले थे, लेकिन बांग्लादेश अपनी नीतियों की वजह से पाकिस्तान से भी आगे निकल गया है और अब ये बात पाकिस्तान के प्रधानमंत्री ने खुद कबूल कर ली है। अब जब बांग्लादेश पाकिस्तान से आगे निकल गया है तो इंडिया की क्या ही बात करें। इसी बीच पाकिस्तान को लेकर एक और खबर आ रही है। देखें अपनी स्क्रीन पर कि पाकिस्तानी कारोबारियों की भारत से व्यापार शुरू करने की है मांग। पीएम शहबाज शरीफ से कहा गया है कि देश के लिए पड़ोसी से हाथ मिलाएं, यानी कि इंडिया से। जी हाँ, आर्थिक तंगहाली से जूझ रहे पाकिस्तान के कारोबारियों ने भारत के साथ फिर से व्यापार शुरू करने की मांग की है। अभी हाल ही में बुधवार को सिंध में प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ ने कारोबारियों के साथ एक मुलाकात की थी। बैठक के दौरान पाकिस्तान के बड़े व्यापारिक समूह आरिफ हबीब ग्रुप के मुखिया आरिफ हबीब ने भारत से रिश्ते सुधारने की मांग की है। देखें पाकिस्तान को लेकर एक और खबर कि सऊदी अरब को सोने की खान बेच रहा है पाकिस्तान, अब इस पर फूटा है जनता का गुस्सा। जी हाँ, पाकिस्तान के बलूचिस्तान इलाके में मौजूद सोने और तांबे की खदानों को सऊदी अरब को बेचा जा रहा है। मामले की जानकारी रखने वाले लोगों के मुताबिक सऊदी अरब रेकोडिक में बैरिक गोल्ड कॉर्पोरेशन के नियंत्रण वाली खदान में हिस्सेदारी हासिल करने के लिए हिस्सेदारी हासिल करने के संभावित सौदे के करीब पहुंच गया है। आसान शब्दों में कहें तो सऊदी अरब पाकिस्तान में पैसे लगाएगा, हालांकि इसके बदले पाकिस्तान के अंदर जो तांबे और सोने की खदान है वो उसमें उसका हिस्सेदार बनना चाहता है, मालिकाना हक पाना चाहता है। बताया गया है ये जानकारी जब आम जनता तक पहुंची तो आम जनता इस मामले में गुस्सा हो गई है। कई लोगों ने गुस्से में सरकार को काफी कुछ कहा है। देखें अगली खबर, आईसीआई बैंक के आई मोबाइल ऐप में टेक्निकल खामी आने की वजह से सत्रह हजार नए क्रेडिट कार्ड की डिटेल्स हुई लीक। हालांकि बैंक ने कहा है एरर आने की वजह से, खामी आने की वजह से किसी भी जानकारी का मिसयूज नहीं किया गया है। हालांकि आपको बता दें ये दावा बैंक का है, मिसयूज हुआ है या नहीं इसका पता तो किसी घटना के बाद ही चल पाएगा या अगर कोई शिकायत करेगा तभी चल पाएगा। देखें अगली खबर के विराट कोहली केवल 10 सीजन में 400 प्लस रन बनाने वाले 400 प्लस रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज बने। बतौर ओपनर 4000 रन भी पूरे किए तो विराट कोहली के नाम ये एक और रिकॉर्ड जुड़ गया है। बाकी आपको बता दें बीते रोज के आईपीएल मैच में बेंगलोर ने हैदराबाद को 35 रन से हराया। बाकी आज 26 अप्रैल को आईपीएल का मैच कोलकाता और पंजाब के बीच खेला जाएगा शाम के साढ़े सात बजे। देखें अगली खबर के मेडिकल बोर्ड ने कहा केजरीवाल को पांच दिन इंसुलिन दी जाए। इसी बीच संजय सिंह ने PM Modi और एलजी को लिखी है चिट्ठी। जी हां, दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल के स्वास्थ्य की निगरानी के लिए पांच डॉक्टरों की टीम बनाई गई है कोर्ट के आदेश के बाद। तो इसी टीम ने, इसी बोर्ड ने अभी हाल ही में बीते गुरुवार को कहा कि केजरीवाल को पांच दिन तक इंसुलिन दी जाए। शायद आप जानते होंगे इंसुलिन के जरिए जो शुगर लेवल है उसको कंट्रोल में रखा जाता है, इंसुलिन काफी हेल्प करता है। इसी बीच अभी हाल ही में आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह ने PM Modi और एलजी को चिट्ठी लिखी है और चिट्ठी लिखते हुए आरोप लगाया है कि केजरीवाल को तिहाड़ जेल में चौबीसों घंटे सीसीटीवी की निगरानी में रखा जा रहा है। इस वजह से जेल का जो कमरा है वो मुख्यमंत्री के लिए टॉर्चर हाउस बन गया है कि अगर किसी को पता चले कि उसको चौबीसों घंटे <clears throat> यानी कि अगर किसी को पता चले कि उसको चौबीसों घंटे कोई देख रहा है तो आखिर वो कैसे रह पाएगा।
देखें अगली खबर के पवन सिंह बोले, काराकट से ही लड़ूंगा चुनाव, मनोज तिवारी की बात का भी जवाब दिया। जी हाँ, भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह बिहार के काराकट से निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। इसे लेकर भाजपा सांसद मनोज तिवारी का बयान सामने आया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि पवन सिंह उनके छोटे भाई हैं और वो राष्ट्रवादी हैं, लेकिन रास्ता भटक गए हैं। अब इसी पर पवन सिंह ने कहा है, मनोज तिवारी मेरे बड़े भाई हैं, मैं उनका सम्मान करता हूं, लेकिन लंबे समय से उनसे मेरी बात नहीं हुई है। जहां तक बात है राष्ट्रवादी होने की, तो वो मेरे खून में है और मैं हमेशा रहूंगा राष्ट्रवादी। पवन सिंह को लेकर देखें एक और खबर कि पवन सिंह के खिलाफ पांच थानों में दर्ज कराई गई एफआईआर। रोहतास में रोड शो के दौरान आचार संहिता का उल्लंघन किया, 150 गाड़ी थी शामिल। जी अभी हाल ही में पवन सिंह द्वारा गाड़ियों की ज्यादा संख्या की वजह से आचार संहिता का उल्लंघन हुआ है। इसी वजह से पवन सिंह के खिलाफ पांच थानों में एफआईआर दर्ज करवाई गई है। दोस्तों आपको बता दें, आचार संहिता लागू होने के बाद यानी कि जब चुनाव की घोषणा हो जाती है तो कुछ नियम कायदे कानून बताए जाते हैं नेताओं को, और नेताओं को उसी दायरे के अंदर रहकर चुनाव का प्रचार करना पड़ता है या अपनी बातें कहनी पड़ती है। अगर कोई उन बातों को नहीं मानता है या नियम को तोड़ता है तो उसे ही आचार संहिता का उल्लंघन कहा जाता है। देखें अगली खबर के सलमान खान फायरिंग केस में दो और लोगों को दबोचा गया। बताया गया है इन दो और नए लोगों को पकड़े जाने की वजह से इस केस को लेकर कई तरह के और खुलासे होंगे। शायद आपको पता होगा अभी हाल ही में सलमान खान के घर पर दो लोगों ने कई बार फायरिंग की थी। गनीमत ये रही कि गोली किसी को नहीं लगी। अब इसी मामले में मुंबई की क्राइम ब्रांच छानबीन कर रही है। फायरिंग करने वाले आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। हालांकि पता चला है कि इससे कई लोग जुड़े हैं तो उनको भी पकड़ने की कोशिश की जा रही है। इसी कड़ी में अभी हाल ही में दो और लोगों को गिरफ्तार किया गया। देखें अगली खबर की सोना इकहत्तर हजार आठ सौ इकतालीस रूपए पे पहुंचा। आइए बताएं ताजा भाव। जी अभी हाल ही में बीते पच्चीस अप्रैल को सोने और चांदी के दामों में बहुत मामूली से बदलाव देखने को मिले। सोना केवल पंद्रह रुपए महंगा होकर इकहत्तर हजार आठ सौ इकतालीस रूपए पे पहुंच गया है, यानी कि अब चौबीस कैरेट दस ग्राम सोने के लिए इतने पैसे देने पड़ेंगे। वहीं चांदी एक सौ ग्यारह रूपए सस्ती हुई। अब एक किलो चांदी के लिए अस्सी हजार पाँच सौ छिहत्तर रूपए देने पड़ेंगे। देखें अगली खबर के अजरबैजान बोला, अर्मेनिया को हथियार देना बंद करे भारत। कहा वो हमारी सीमा पर सैनिक तैनात कर रहा है, अगर खतरा बढ़ा तो हम भी चुप नहीं रहेंगे। जी हाँ, अजरबैजान द्वारा बोला गया है कि भारत अर्मेनिया देश को हथियार देता है तो वो हथियार देना उसको बंद करे, क्योंकि वो हमारी सीमा में घुस रहा है। देखें अगली खबर के संजय दत्त के बाद अब तमन्ना भाटिया को मिला पूछताछ के लिए समन। बेटिंग यानी कि जुए वाले ऐप पर आईपीएल से जुड़ा हुआ है मामला। महाराष्ट्र की साइबर सेल करेगी पूछताछ। इस मामले में संजय दत्त से पहले ही पूछताछ हो चुकी है। अब साउथ की एक्टर तमन्ना भाटिया से भी पूछताछ की जाएगी। देखें अगली खबर के बाबिल खान ने पिता के लिए पोस्ट लिखकर किया डिलीट, यानी कि इरफान खान के बेटे ने कहा कभी कभी मन करता है कि हार मानकर बाबा के पास चला जाऊं, यानी कि जान दे दूं। हालांकि बाद में बाबिल खान ने इस पोस्ट को डिलीट कर दिया।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर करना ही होता है हमारी मेहनत का फल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.